शुरया के यूटूब चानल अर्चिल мясने में आघ आपके लिए यह akan जो कि स्पेष्टल बनने वाला है यह वीडियो कंपलिक्टी है का लिम्स कर बता रहा हूं कि कौन सा बिच बेस्ट है आपका budget क्या है इसमें आप देखके ले सकते हो and also beginners के लिए कुण सा बेश्ट है and professional level के लिए कुण सा बेश्ट है and intermediate arches के लिए कुण सा बेश्ट है ये वीडियो में आपको complete जान करें मिल जाएगा तो वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको लिम्स का पूरा वाक्थू वीडियो बनाऊंगा आप लिम्स एक बार देख लेना जो भी मेरे पास है and मेरा collection है वो आपको बताऊंगा and इसके बाद में इसमें बहुत सारा ब्रैंड्ड्स है like white archer के ब्रैंड्स है and win&win company के ब्रैंड्स है like midas के है and many brands like many brands आप सोची ने सकते है ओ इतने hais and per year एक नया model दे रिलिम्स का and price भी बढ़ते है and performance भी भी बढ़ते है so इसकेसाब से भी आप करिशोकर बनते हो वजह भी आप Palazya program आप देख लेना कून सााइफ के लिए bestat जो भी मेरे पास है मैं आपको बता रहा हूँ चलो शुरू करते हैं अपना वीडियो करते हैं अपना वीडियो तो सबसे पहले लिम्स खरीदने के लिए आपको सेलेक्शन आफ लिम्स बहुत इंपोर्टेंट है मैं आपको सेलेक्शन आफ लिम्स बता दूंगा तो चलो शुरू करते हैं हम पहले सुरू करते हैं है लिम्स खरीते है लाइक आपका है उसलेक्शन इहां पे आप देख सकते हो यहीर लिए लाइक छोटे बच्चों के लिए देता रहता हूं अभी लाइक 15 येर से मैं दे हूं और यहाँ पे आपको clear इसके बारे में details मैं brief details इस वीडियो में बता रहें जा रहा हूँ तो आप videos skip न कीजिए complete details जान करें आपको मिल जाएगा तो यहाँ पे आप देखिए 66 size का है और 36 LBS है तो 66 like 5 feet 4 feet बच्चों के लिए या 5 feet बच्चों के लिए बहुत अच्छा काम करेगा और यह मैं suggest करूंगा low poundage ही दीजिए बच्चों को ज्यादा poundage ना दीजिए and give them lightweight bow and longest bow and also low poundage bow क्योंकि basically बच्चों technique सिखना चाहिए like techniques नहीं आएगा तो वो कितना भी अच्चा बहुत इस्तमाल करेगा तो भी score नहीं आएगा तो मैं यह suggest करूंगा जो भी बच्चा beginner है उनके लिए आप heavy poundage का bow ना दीजिए and ज्यादा पैसे वाला bow भी ना दीजिए त्योंकि वो अगर कोई mistake गलती करता है तो वो खराब होने का ज्यादा chances वता है तो यहां पर आप देख सकते हो right we have 68 and 38 poundage का limb है it is premium limb and यह आपके लिए 5 feet height वो बच्चों के लिए best रहेगा 5 feet 5 and aft feet का और यहां पर 6 feet के लिए 70 and 40 poundage का limb okay आप मैं जो भी बच्चे है 40 poundage से निचे ही देता हूं ज्यादा नहीं देता हूं क्योंकि 40 poundage से heavy जायेगा बच्चों का shoulder पे effect बहुत पड़ता है अब अगर best है तो यही है जो भी professional है वो 42 यूज करता है 44 भी यूज करता है उनका capacity पे depend करता है आपका बच्चा बहुत strong है तो आप heavy poundage दे सकते हो अगर आपका बच्चा weak है land कोई बात नहीं आप दे सकते हो पर ध्यान रखना shoulder नहीं effect होना इसलिए आइंड लिम्स खरीने या राइजर खरीने और बहुत ज्यादा पैसे लगता है यह सोच के आर्चरी में नहीं आते पर मैं आपको promise देता हूं guarantee देता हूं when you step in archery you don't feel this is the highest price आपको नहीं लगेगा क्योंकि आपको उसके बारे में मालूम होचाएगा क्यों इतना प्राइस आर्चरी के लिम्स पे लग रहा है क्योंकि यह यहां पे नहीं बनते हैं पूरे completely जो भी यहां पे आप देख रहे हो पूरे imported है like this is tendering archery का जो भी है यह made in Korea का है और यह made in China का है जो कोई भी यहां पे आप जो भी लिम्स यहां पे देख रहे हो यह कोई लिम्स यहां पे इ Axiom Plus Only यहां पे आप Premium देख सकते हो SF Premium लिम्स यहां पे आप Premium लिम्स यहां पे आप तो यह था लिम्स का वीडियो अभी भी डीटेल जानकारी चाहिए तो मुझे आप मेसेज कर सकते हो कामेंट सेक्षन में